हेलो दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है Study for Civil Services के मारे चैनल पर आज हम लोग Part No.4 करेंगे Brief History of Modern India पर हमारी सेरीज चल रही है Chapter-wise MCQs की उसको यहाँ पर आगे बढ़ाएंगे Part No.4 है यह इससे पहले 3 Part आचुके हैं जल्दी English की सेरीज भी स्टार्ट ओने वाली एस में तो English Medium वाले बस थोड़ा सा धहरे बनाए रखें और अगर आपने वीडियो क्लिक ही कर दिया तो Like, Share, Subscribe कर दीजेगा इमानदारी से Like, Share, Subscribe करेंगे इसा भी लोग उनको यह MCQs benefit दे रहे हैं प्रस्ट नमबर 9 से यहां पर आगे बढ़ते हैं बैथ्यून स्कूल की स्थापना इश्वर चंद विद्या सागर ने 1849 में कलकत्ता में की थी यह पहला स्टेट्मेंट है दूसरा स्टेट्मेंट कहता है कि चार्ल्स वुड के Dispatch on Education 1854 ने महिला सिक्षा की अवश्यक्ता पर काफी जोर दिया तो कौन से स्टेट्मेंट यहां पर करेक्ट है हमारा के वल दूसरा स्टेट्मेंट यहां पर करेक्ट है चार्ल्स वुड के बारे में ब्यथ्यून स्कूल की स्थापना इश्वर्चंद विद्यासागर ने नहीं की थी किसने की थी देखते हैं इसाई मिश्नरियों ने सबसे पहली बार 1819 में कलकत्ता फिमेल जुविनाइल सोसाइटी की स्थापना की थी जयत ब्यथ्यून कलकत्ता में सिक्षा परिशत के अध्यक्स थे उनके द्वारा ब्यथ्यून स्कूल की स्थापना इश्वर्चंद विद्यासागर भी काफी जुड़े विए गल्स एजूकेशन से और मैलाओं की सिक्षा के अगरदूत माने जाते हैं 1914 में महिला चिकित्सा सेवा ने नर्सों और ये जो मिडवाइब्स हैं इनको प्रशिक्षित करने में बहुत काम किया भारती महिला विश्वद्याले की स्थापना प्रोफेसर डी के करवे ने की थी ये काफी इंपोर्टेंट है जो 1916 में महिलाओं को सिक्षा प्रदान करने वाली उतकरष्ट सनस्थाओं में से एक थी उसी वर्ष दिली में लेडी हाडिंग मेडिकल कॉलेज खोला गया था अगला हमारा कॉस्चन है कॉस्चन नमबर टेंथ इसमें भी यहां पर स्टेट्मेंट्स ही है चतुर वर्णा अश्रम की आउधार्णा ने तय किया कि किसी व्यक्ति की जाती ने संख्या के विभिन वर्गों की स्थिति और सापेक शुदिता का निर्धारण किया है ठीक है और दूसरा स्टेट्मेंट कहता है जातिक्रम जन्म समानता के सिधान पर आधारित थी गया ब्रिटिश सरकार ने कुछ ऐसी स्थितियां पैदा की जिनसे एक हद तक जातीगत चेतना कम हो गई आरे समाज ने वेदों की और लोटो यानि बैक टू विदास के द्वारा अंटेचबल्टी को रेडिकेट करने कोशिश की कौन से स्टेट्मेंट से यहां पर गलत है इंकरेक्ट वाला आपकी बार यहां पर आपको बताना है इंकरेक्ट तो इसमें से दूसरा और चौथा इंकरेक्ट है यह वाला इंकरेक्ट है यहां पर और यह वाला इंकरेक्ट है इनका एक्स्प्रेनेशन देख लेते हैं हम लोग हिंदू चतुरवण आश्रम की अउधारणा ने तै कि किसी व्यक्ति की जाती ने विभिन वर्गों की स्तिती और सापेक शुद्धता के निर्धारण किया है यह जाती थी जो यह निर्धारण करती थी कि किस व्यक्ति को भू संपत्ति का अधिकार है या नहीं किसे सिख्षा का अधिकार है किसको भूमी का मालिक बनाय जा सकता है कौन क्या काम करेगा, कौन निचला काम करेगा, कौन उचा काम करेगा, कौन एक दूसरे के साथ भोजन कर सकते हैं, कौन एक दूसरे के साथ विवाह कर सकते हैं, सब कुछ तै किया जाएगा जाती के आधार पर, तो कथन एक सही है, दूसरा है, जाती की भेद भावपूर्ण स सब लोग आप जानते हैं तो कठन दो यहां पर गलत है जाती आदाजित भेदभाव को कम करने वाले कारक कौन-कौन से थे बिना किसी इरादे के बिना सोचे समझे कुछ ऐसी परिस्थितियां पैदा की जिसने एक हद तक जातिगत चेतना को कम किया यानि कि अगर आप देखें तो चाहे आप समाजिक आंदोलन देखें बाद में चाहे आप ट्रेनों को चलना देखें जाज़तर लोग ट्रेन में एक साथ सफर करते थे किसी भी जाती वरके हो तो उनमें थोड़ा सा मतलब जो दूरियां थी वो कम हो रहे थी अनिंटेंशनली समाजिक सुधार आंदोलन ने भी जाती आधारित शोषण को काफियत तक कम किया था राश्ट्री आंदोलन ने समाज को भाजित करने की प्रवक्ति रखने वाली ताक्तों के खिलाफ लड़ने के लिए सोतंतरता और समानता के सिध्धानतों से प्रेड़ा ली सिक्षा और समान जागरती के बढ़ते आउसरों के साथ स्वम निम्न जातियों में हलचल बढ़ी विजागरत हुए अपने अधिकारों के लिए और सजग भी हुए हारी समाज ने हिंदू समाज के असंखे उपजातियों के बटवारे का विरोध करते हुए इससे मूल चार विभाजन पर फिर से संगतित करने का लक्ष रखा था इस वज़े से स्टेटमेंट नमबर फोर सही है हमारा अगला कोशन है है पर कि सतनामी आंदोलन के संबंद में निमलिकित कत्नों पर विचार करना है गासी दास ने 36 गड़ में सतनामी समुदाय की स्थापना की थी ये पहला स्टेटमेंट दूसरा स्टेटमेंट है हाशिय पर यानि जो आपकी सब्जिगेटिट कास्ट से और आपके समुदाय थे उनके लिए समाजिक नयाय की लड़ाई थी ठीक है ये सतनामी आंदोलन ने की थी ग्रमीड भारत में सती प्रथा और विद्वा उत्पीडन को रोकना इनका लक्ष था क्या ये स्टेटमेंट सही हैं कौन से स्टेटमेंट यहां पर सही हैं गासी दास ने 36 गड़ में सतनामी समुदाय की स्थापना की थी ये सही है और हाशिये पर की जातियों और समुदायों के लिए समाजिक नयाय की लड़ाई इन लगों ने की थी ठीक है अब देखते हैं हम कुछ facts इस अंदोलन के बारे में घासी दास के बारे में घासी दास ने 36 गड़ में सतनाम जिसका अर्थ सत्य होता है और समानता और भारत में सतनामी समुदाय की स्थापना की थी घासी दास ने और एक धार्मिक समाजिक आदेश को उकसाया था जिसने समाज से पदानुक्रमिक जाति विवस्था को धुस्त करने में मदद की थी ये आदेश या फिर कह सकते हैं अवधार्णा आइडिलोजी घासी दास फॉलो कर रहे थे और सत्यामियों के माध्यम से उन्होंने उसका प्रोपोगेशन शुरू किया सिध्धानतों से सभी लोगों को समान माना सत्नामि सिध्धानत में कहा गया है कि केबल एक इश्वर है जीसे निराकार और अनन्त रूप में उन्होंने वर्णित किया है ठीक है एक गौड है और वो अनन्त है वो सुप्रीम है यह सब उसमें बताया गया है घासिदास का विचार था कि समाजिक अन्याय और असमानता के उन्मूलन के उपाए व्यक्ति के उचित परिवर्तन और आंत्रिक परिवर्तन के बिना संभग नहीं है ठीक है अगला क्वेश मिला था वाद की बात है दा हिंदू कॉलेज ओफ कलकत्ता ने बंगाल में आंदोलनों को आधनिक बनाने में महत्पूर भूमी का निभाई थी क्या कौन से स्टेट्मेंट यहां पर सही है या नहीं तो करेक्ट नॉट करेक्ट दोनों चीज़ है यहां पर यहां पर केवल यह वाला स्टेट्मेंट ओनें राम मुहन रॉइ ने हिंदू कउल्ज की स्थापना नहीं की थी दा हिंदू कॉलेज और कलकत्ता बंगाल में आंदोलनों को आधनिक बनाने में महत्पूर कार्य करता था अब यहां पर देखते हैं कि असल में इस थापना किसने कि राज रा राजारा मोहन रॉय ने अपने देशपासियों को आधुनिक शिक्षा के लाभों का प्रसार करने के लिए काफी प्रयास किये, उन्होंने दा हिंदू कॉलेज की स्थापना के लिए डेविड हरे के प्रयासों का समनर्थन किया, लेकिन उन्होंने स्थापना नहीं करी थी, उ पाजर राम मुहनरोय ने अंग्रेजी स्कूल से मैकेनिक्स और वोल्टेर के दर्शन को पढ़ाया था ठीक है अंग्रेजी में युवा बंगाल आंदोलन के बारे में निमलिखित कत्नों पर विचार करना है यह यंग बंगाल मुव्मेंट था इसने सभी पतंशील पुरानी स रामाजिक परंपरा और रीत रिवाजियों का मजाक उड़ाया था यह पहला है 1831 में दा हिंदू कॉलेज मैं दा हिंदू बोलना हूं यह हिंदू कॉलेज हिए हिंदू कॉलेज से डिरोजियों की बर्श्टगी और उसकी अचानक बृत्तिव के बाद यह बंगाल आंदोल समाप्त हो गया था इस सेकेंड स्टेटमेंट है अब विच आफ फॉलिइंग स्टेटमेंट्स आर करेक्ट कॉन सा स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट है यहां पर करेक्ट है यहां पर करेक्ट है यह वाला करेक्ट है यह वाला करेक्ट है डिरोजियों का बंगाली समाज पर दीर कालिक प्रभाव था यह incorrect है तो देखते हैं कुछ explanation क्यों दीर कालिक हम प्रभाव नहीं मानते हैं अब आकी दोरों statement क्यों correct है हम यंग बंगाल movement के बारे मात कर लेते हैं एंगलो इंडियन थे युवा हैंड्री विवियन डिरोजियो ठीक है उन्होंने 1826 से लेकर 1831 तक दा हिंदू कॉलेज में पढ़ाया था यह प्रोफेसर और प्रग्ति शील प्रवत्ति के नेता और प्रे रख थे जो थिंकर टाइप के लोगों थे हैं महान फ्रांसिसी क्रांती से उन्होंने प्रेणडाली थी डिरोजियों ने अपने विद्यार्थियों को स्वतंत्र और वक्तर के संगत रूप से सोचने के लिए सभी प्राधिकर्णों सवाल करने के लिए और प्रेम और समानता और सुतंत्रता यानि कि जो फ्रेंच रिवल्यूशन के जो सिध्धान थे उनको यहां पर प्रेणा स्त्रोथ बनाया था पतनशील रीति रिवाज रूढ़ी वाद कि आउस्चम के साल तक का उनका कारिकाल रहा तो यहां लोग नहीं कह सकते हैं और शनमबर 17 यहां पर अब देखते हैं क्या डिरोजियों के पतन का क्या कारणध था अच्छा एक चीछ ध्यान रखेगा कि जो डिरोजियों के जो समर्था से उनकों को डिरोजियन से ठीक हैं दिरोजियन्स के पतन का क्या कारण था ये कोश्चन है उस समय की समाजिक परिष्थितियां कारण थे दिरोजियन्स के पतन का किसी अन्य समाजिक समू या वर्का समर्थन ना मिलना कारण था दिरोजियन्स के फॉल का जनता के साथ किसी भी प्रकार के वास्तविक तो कौन से स्टेट्मेंट्स यहां पर सही है पॉल अफ डिरोजियों के तो यहां पर सारे स्टेट्मेंट करें तो चारों ही कारण थे उस समय की समाजिक परिष्थितियां किसी अन्य समूह या वर्क का समर्थन ना मिल पाना कुछ ही लोगों का साथ होना और जंता के साथ ठीक है सफलता का कारण क्या था कि उस समय समाजिक परिष्थितियों को रोपना जो कटर पंथी विचारों को अपनाने में मतलब मैचूर नहीं थे आगे किसी अन्य समाजिक समूह या वर्क का उनको समर्थन नहीं मिला इस वज़े से फेल हुगा डिरोजियोंस के पास जंत पंथ किताबी चरित्र का था केवाल यानि कि बुकिश्ठा उसको फ्रैटिकल प्रैग्मेटिक लाइप में इंस नहीं करा जा सकता था इसने बहुवेदवाद और मूर्ति पूजा का विरोत किया उपनिश्दों का वाचन, प्रार्थना और ध्यान पूजा के रूप हुआ करते थे प्रहम समाज में क्या इसने अन्य धर्म की सिक्षाओं को सामिल किया और खुद को एक नए धर्म के रूप में स्थापित किया तो कौन सा स्टेटमेंट यहां पर प्रहम समाज के बारे में करेक्ट हो सकता है यहां पर करेक्ट है हमारा option number B यानि की 1, 2, 3 यहां पर करेक्ट है ये correct statement है यहाँ पर ये correct है और ये correct है तीन statement यहाँ पर correct है चौधा यहाँ पर incorrect है इसका explanation देख लेते हैं सोड़ा से जानते हैं राम मुहन रोय ने नया धर्म राम मुहन रोय जो है वो नया धर्म स्थापित नहीं करना चाहते थे वे केवल हिंदू धर्म कोई शुद्ध करना चाहते थे जिसमें कुछ बुरी प्रताएं आ गई थी राजा राम मुहन रोय ने अगस्त 1828 में ब्रह्म सभाक इस्थापना करी थी बाद में इसका नाम बदल करके ब्रह्म समाज हो गया तो जैसकत नंबर फर्स्ट सही है अपने विचारों और मिशन को संस्थागत रूप देना चाहते थे किसी प्रतिमा मूर्ती नकाशी चित्रकला चित्र आदी के लिए समाजिक भवनों में अनुमती नहीं थी ठीक है तो इस प्रकार से मूर्ती पूजा और विर्थ की रस्मुरी वाजों को ब्रह्म समाज या ब्रह्म सभाने कभी फॉलो नहीं करा है इस जिज़ ध्यान रखिएगा ठीक है question number 19 है हमारा social reformer को मिलाना है literary work से social reformer एक तरफ है literary work सुनके दूसरी तरफ है तो सबसे पहले भी आरम बेटकर के सामने अनलीशन ओफ कास जिस अभी को पता है सही है दयानन सरस्वती बैक टुबेदास और जोतिबा फूले गुलाम गिरी जोतिबा फूले की गुलाम गिरी यहाँ पर सही है डॉक्टर अमबेटकर ने और भी पुस्ता के लिखी है पाकिस्तान या भारत का विभाजिन इस नाम से लिखी है एनलीशन ओफ कास्ट बुद्ध और उनका धम यह लिखी है राजाराम मोहन रॉय ने गिफ्ट टू मोनो थीस्टी लिखी है और यह काफी इंपॉटेंट है स्पेक्टर में कई बार इसको दिया गया इसको याद करिएगा आप और बंगाली में वेद और पांच उपनिश्दियों का अनुवाद भी किया राजाराम मोहन रॉय ने और ताकि वो ये सिद्ध करत सकें कि प्राचीन हिंदू गरंथ एक एश्वरवाद में बिलीफ रखते थे रहानन सरस्वती के विचारों को उनके प्रशिद्धिकार सत्क्यार्थ प्रकाश में प्रकाशित किया गया है वेदों की और लोट दिया गया एक नारा था कोई साहितिकार नहीं था ठीक है योतिबा पूले की क्रतियां है सर्व जन सर्थिधर्म और गुलाम गिरी आम जनता के लिए प्रशिद्धर्म और गुलाम गिरी यह जो पूले के हैं इनको दोनों को याद करिएगा बर फिर से इस क्वेश्चन में हमको लेखक और पुस्तक को मैच करना है ठीक है पुस्तक एक तरफ लेखक दूसरी तरफ भारती सुतंत्रता संग्राम वीडी सावर कर विश्वितिहास की जलक जवारलाल लहरू जातिका सर्वनाश राजा रामोहन रोय तो कौन सा स्टेट्मेंट यहाँ पर आपका सही मेल खाता है बताना है हमको इस क्वेशन का सही अनसर है अप्शन नमबर ए यानि की वन और टू करेक्ट ने ठीक है सुतंत्र भारती सुतंत्रता संग्राम वीडी सावर कर ने लिखी है विश्वितिहास की जलफ यानि ग्लिम्स ओफ वर्ल्ड इस्ट्री यह जवाहरलाल नेहरू की जाती का सर्वनाश किसकी है डॉक्टर बी आर अमबेटकर की है राजरा मोहन रोय की नहीं हम प्रीविस कोश्चन में भी देख चुके हैं इस चीज़ इसकी है अब यार अमबेटकर की अनलीशन ओफ कास्ट नहरू की और भी किताब याद रख सकते ज़द डिस्कवरी ओफ इंडिया ग्लिम्स ओफ वर्ल्ड इस्ट्री और उनकी आत्मकथा है टुवार्ड फ्रीडम राजरा मोहन रोय की मोनोथीश जरूर ध्यान रखिएगा साबरकर की लिखी पुस्तके एक भारती सुतर्षता संग्राम है और दूसरा हिंदू राष्ट्र दर्शन है ये भी ध्यान रख लिएगा और बेटकर जी कि हम बताई चुके हैं आपको प्रिविस कोश्चन में भी बढ़ते हैं हम लोग आगे अब हमारा चैप्टर नमबर का विश्वयापी उत्थान भारती पुनर जागरण सेकेंड स्टेटमेंट थर्ड स्टेटमेंट कहता है कि भारत में अंग्रेजों द्वारा शुरू किया आधुनी की करण और फोर्स स्टेटमेंट कहता है कि भारत में ब्रिटिश सामराजवादी नीतियों की प्रतिक्रि तो कौन सा statement यहां पर correct है क्या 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 कारण थे rise of यहां पर radicals के तो चारों के चारों कारण यहां पर जो बताया गया है वो सही है राष्टवाद इसलिए उदय हुआ था राष्टवाद की उधारणा का विश्वयापी उत्थान उने कारण भारती पुनर जागरण बारत में रे जो दोरा शुरूई किया गया आधुनिकी करण यह भी कारण था और सामराजवादी नीतियों के प्रतिक्रिया भी बाकिस सब बारती पुनर जागरण भारत में अंग्रेजियों दोराशी शुरू किये गया आधुनिकी करण के जो भी चीज़े चल रहे ही थी प्रोग्राम वो खुद भी और भारत में ब्रिटिश सामराजवादी नीतियों की प्रतिक्रिया अब अगला क्वेशन नम लोग देखते है कोशन नमर सेकेंड है मारा इसमें भी स्टेटमेंट से देखने हैं पहला स्टेटमेंट है कि अपनिवेशिक शाषन भारत के आर्थिक पिश्डेपन का मुख्य कारण था अगला स्टेटमेंट कहता है कि ब्रिटिश भारत ने ब्रिटिश शाषन ने भारत में राजनितिक एक्ता लागू की थर्ड स्टेटमेंट कहता है कि भारती प्रांथ प्रत्यक्ष ब्रिटिश सासन के अधीन थे रियासतें प्रत्यक्ष ब्रिटिश सासन के अधीन थी कौन से स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट है विचाब दो फॉल्लेंग स्टेटमेंट्स आर करेक्ट यहां करें ठीक है और थर्ड स्टेट्मेंट यहां पर इनकरेक्ट हैं थर्ड स्टेट्मेंट इसलिए क्योंकि भारत के बड़े चेत्रों को पूर्व में ही एक ही सासन के तहित लाया गया था मौरों के अधीन या मुगलों के अधीन के होने के बाद भारत में अंग्रेजों ने एक बड़ा सामराज स्थापित कर लिया था मुगलों यह हम और समराज से भी बड़ा कैसकते हैं हम जबकि भारती प्रांत प्रत्यक्ष ब्रिटिश सासन के अधीन थे रियासतें इसके अब प्रत्यक्ष ब्रिटिश सासन के अधीन इसलिए खत्र नमबर 3 गलत है हमारा यह incorrect है अगला question हम देखते हैं question number 3 है हमारा नेमलिकित में से क्या British भारत का योगदान नहीं था एक प्रेशेवर सिविल सेवा का उदय क्या British भारत ने दिया था भारत की राजनीतिक एकता क्या था यह तो बिल्कुल नहीं होगा भारत में सांस्कृतिक एकता यह क्या हो सकता है पंचायति राज तो पताए कौन से स्टेट्मेंट यहां पर correct है क्या योगदान नहीं था अप्चन नमर B यहां पर सही है तीसरा और चौथा जो है पॉइंट यह ब्रिटिशर्स का योगदान नहीं था ठीक है थार्ड और फोर्थ यह योगदान नहीं था यह वाले थे तो भारत में राजस्टांस्कृतिक एकता यह तो ब्रिटिशर्स सोच भी ने सकते हो पंचा के लिए राजनेतिक एकता के आयाम स्थापित करता हुआ आ रहा है इस वज़े से 1 और 2 हम सही मानेंगे प्रसासनिक सुविधा की अवश्यक्ता सैन रक्षा के विचार और आर्थिक पैठ और वाणिजिक सोचन के लिए आगरे सभी ब्रिटिश हितों में परिवहन और संच करवाये था कथन नंबर 3 और 4 गलत हैं निम्लिकित में इसे भारतियों पर अंग्रेजी शिक्षा का क्या प्रभावड़ा था पहला है कि भारतियों में आध्यात्मिक सोच का प्रसार हुआ था दूसरा है उदार और कटर पंथी पश्चमिव विचारों का प्रसार हुआ थ करने में जो अलग अलग छेत्र थे रीजन्स उनको help मिली थी क्या राष्ट्री नेत्रत तो प्रदान करने में मदद मिली थी आंदुलन को तो कौन सा यहां पर सही है यहां पर 2,3 और 4 यहां पर correct है पहला incorrect है भारतियों में आध्यात्मिक सोच का प्रसार किसी भी मतलब कु क्या कह रहा है कि अंग्रेजी शिक्षा का क्या प्रभाव पड़ा था इंग्लिस एजुकेशन का प्रभाव स्वस्त तो नहीं हो सकता है तो हम देख लेखते हैं explanation शिक्षा की एक आधुनिक प्रणाली की शुरुवात आधुनिक पस्च में विचारों को आत्मसात करने का आउसर दे गई थी भारतियों को इसने भारति राजनितिक सोच को एक नई दिशा दी हलांकी अंग्रेजी शिक्षा की अधारणा शासकों द्वारा कुशल प्रसासन के स्वार्थवस आत्मसात की गई थी यानिकि अच्छा एड्मिनिस्ट्रेशन हो सके इस वुजे से ब्र रूसो, पेन, स्पेंसर, वोल्टायर, मॉन्टेस्क इन सभी यूरोपिये लेखों को के उदारवादी और कटरपंथी विचारों को भारतियों पढ़ पाएं इंग्लिस सीखने के बाद आधुनिक, तर्क, संगत, धर्म, निर्पे, शलोक, तांत्रिक, राष्टवादी विचारों को आध्पसात करने में मदद मिली ठीक है, मतलब इंग्लिस से ही हम उनकी राइटिंग्स को, उनकी आइडिलोजीस को एक्सेस कर पाए अंग्रेजी भाषन में भिन भाषाई छेत्रों के राष्टवादी नेताओं को एक दूसरे के साथ संभाद करने में बिल्कुल बंदद की दूसरे के रीजिनल लैंग्वज नहीं जान सकते लेकिन काफी सारे रीजन के लोग कॉमनली इंग्लिस सीख रहे थे उच्छा के लिए एकसर इंग्लेंड का दौरा हुआ किसके द्वारा उधारवादी पेशेवर जो डौक्टर वकील वगएरा थे वहां उन्होंने आधुनिक राजनीती का काम देखा और चका चौंद रहे गए कि वहां पर तो लोग बिल्कुल डेमुक्रेसी लाए हुए हैं और यहां पर हमारा जो है दमन करना है और नागरिक पूरा बनाया और कुल बिला करके कि हमें भी बिल्कुल डेमुक्रेसी चाहिए हमें भी उधारवात चाहिए आधुनिकी करन चाहिए यह सब हमको मिला अंग्रेजी शिक्षा से यह वह खंड था जिसने भारती राजनीतिक संगों को नेत्रत प्रदान किया कौन-कौन एक त देश यह था इसका भारती विश्विद्यालों में सेक्षिक सुधार लाना मौनटेक चल्फर्म सुधारों की डायर्की के काम-काच की जांच करना शासन योजना के प्रक्रती की जांच करना और सुधार के लिए नए कदम सुधाना या फिर बिटिश सरकार द्वारा स्थापित किया गया डादा भाई नौ ate ऑय सिने ब्हारती हितों के पुर्थिर्दिक रूप में सामिल ते उनी तो में प्रकाशित वैयो की रिपोर्ट में कई ऐसे मामलों में दिखाया गया था जहां बृटिश सरकार द्वारा भारत बृटिश सरकार ने अपनी जैड़िसी ओं को बहुत ज्यादा भुकतान किया था बिना किसी शर्तों के और उन्होंने काम अच्छा नहीं किया तब भी भुकतान को किया गया सबसे ज्यादा जुलन्त मुद्धा था रेड़ सी और इंडियन टेलिग्राफ कंपनी का 1858 में कंपनी का गठन किया गया था ग्यारा मिलियन पाउंड स्टर्लिंग का इसमें निभेश किया गया ठीक है हलांकि कुछ दिनों बाद जब टेलिग्राफ लाइन तूट गई तब भी कंपनी को कारंटी की तोर पर जुत मिलता रहेगा भले टेलिग्राफ लाइन काम करें या फिर ना काम करें तो यह सब देखने के लिए वल्बी कमिशन का गठन हुआ था आयोग ने रिपोर्ट आयोग की रिपोर्ट ने हाउस आफ कॉमन्स से वित्तिय विवस्था में इस पक्षता सुनिश्चित करने की मांग की थी ब्रिटिस लागत भारती राजस्वत से वहन ना की जाए ऐसी रिकमेंडेशन की थी भारत ब्रिटिस सामराज के सदस के लोग इसको ये चैप्टर रहेगा हमारा अब इसके हम से क्यूज हम लोग देखना चालू करते हैं निमले कितमेंसे क्या भारत से धन की निकासी का कारण था ड्रेन ऑफ वेल्थ कैसे हुआ था लूट और कराधान भारत में अंग्रेजों को रोजगार देना भारत में ब्र ले लिए लेकिन भारतियों को वापस नहीं किया विकास कारण के रूप में तो इस वजए से ये कारण था ड्रेन ऑफ वेल्थ का भारतियों से लिए कर्ण का उपियों कहां किया गया ब्रिटिश सामराज के एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए कथा No.2 इसलिए साहिए क्योंकि उनका वेतन भारती धन से बुक्तान किया जाता था किसका British Officials का और यहां तक कि उनको विदेश में भेजा गया था उसी धन से कथा No.3 भी साहिए क्योंकि कई उद्यमियों को उनके निवेश पर रिटर्न की गारेंटी दी गई थी जैसे कि रेलवे में निवेश के रूप में और लाप के रूप में बृतें की पूझी अलगुल विलाएकर ड्रेन ऑफ वेल्थ किया गया था स्टेटमेंट अपमर 3 के का ठीक है भारत में बिटिश पूझी का निवेश हुआ था इसलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला कोश्चन है मारा निमलिकित कत्नों पर विचार करना है डफरिन ने राश्वादियों को देश द्रोही ब्रामण अराजक बाबू कहते हुए कांग्रेस के निंदा की थी कि बार इंकरेक्ट कौन सा है डी इंकरेक्ट है है आपर ना तो एक ना तो दोनों यानि कि दोनों ही स्टेट्मेंट यहां पर करेक्ट हैं रफरिन ने और बिटिश सरकार ने राश्वादियों को नैश्वादियों को देश द्रोही ब्रामण बेगारी बाबू कहते हुए कॉंग्रेस की खुली निंदा की थी और कॉंग्रेस को देश द्रोह का कार खानक आ जाता था है यानि फैक्टरी ओफ सिडीशन कथनेक सही है बाद में क पूट डालो राजकरों की नीति का प्रयोक की हमेशकतर है अधिकारियों ने इंडियन पैट्रियोटिक एस्विशियेशन को मजबूत करने के लिए समर्थन किया और कॉंग्रेस का प्रचार कामकाबला करने के लिए बनारस के सरसेद अहमत खान और राजा शिव प्रसाथ स कि आयुजित किये गए थे ठीक है दूसरा है कि शुरेंद्रनाद बेनर जी और अनंद मोहन बोस भारती राश्ट्री सम्मेलन के मुख्य वास्तुकार थे भारती राश्ट्री कॉंग्रेस यानि कि आइनसी का पहला अधिवेशन दिसंबर 1885 में बॉंबे के गोकुल दास द एओ यूम ने उस समय के प्रमुख बुद्ध जीवियों को संगठित किया और उनके सहयोग से भारती राश्ट्री कॉंग्रेस के पहले सत्रकायोजन बॉंबे के गोकुल दास देजपाल संस्कृत कॉलेज में किया गया ठीक है कथा नम्बर 3 सही है प्रस्ताओं के रूप में भारती राश्टी सम्मेलन के दो सत्रुवे था 1883 और 1885 कॉंग्रेस से पहले इसमें भारत के प्रमुख शहरों के सभी प्रतिनिद्धी सामिल थे सुरेंदरनाथ बेनर जी और आनंद मुहन बोस ने इकुल बिलाकर के और नाइस करवाया था इस वुझे से इनको चीफ आर्किटेक्ट बोलते हैं इन सम्मेलनों का या फिर मुख्य वास्तुकार तो कथा नम्बर 1 और 2 भी सही है क्वशन नम्बर 3 कहता है हमारा कि आधुनिक भारत के टिहास के संदर्ब में फ्रेजर कमीशन की स्थापना इस प्रकार की गई थी नागरिक प्रिशासन में सुधार के लिए रियासतों और सर्वोपरी शक्तियों के बीच संबंदों की जाच करने के लिए इस प्रकार नहीं होगा किस उद्देश से की गई थी यहाँ पर होना चाहिए कोशन किस उद्देश से की गई थी तो देश क्या था कि नागरी प्रिशासन में सुधार था क्या रियासतों और सर्वोपरी शक्ती के बीच संबंदों की जांच करना था क्या सिक्षा में सुधार था या पुलिस विभाग में सुधार तो ये किसे related थी D यानि पुलिस विभाग में सुधार से Fraser कमीशन संबंदित थी 1902-1903 के लौड करजन द्वारा सर एंड्रिव फ्रेजर के नाम पर Fraser कमीशन का गठन किया गया था पुलिस सुधारों के लिए एक आयोग था ये सिविल सेवा में सुधार का सुझाओ देने के लिए 1886 में डफरिन दोरा एकिसन कमीशन की स्थापना की गई थी ठीक है एकिसन कह सकते हैं एकिसन बटलर आयोग का गठन रियासतों और सर्वो परीशक्तियों के बीच संबंदों की जांच करने के लिए किया गया था ठीक है अब अगला क्वेशन देखते हैं बारती राष्ट्री सम्मेलन के 2788-8885 में आई जी तुए थे क्या सुरेंद नात बेनर जी और अगला क्वेशन देखते हैं सुरी वो हम दुबारा बढ़ने लगे थी क्रिशन नमर 5 परानायम को अपने प्रारमभिक चरण में के दौरान निमलिकित में से कौन भारती राष्ट्री कॉंग्रेस का उद्देश नहीं था ठीक है क्या यहां पर अब्जेक्टिव नहीं था आइनसी का एक भारती राष् का तो इनिशली कॉंग्रेस का कोई ऐसा यहां पर मोटिव नहीं था कि सामाजिक सुधारों को बढ़ावा दिया जाए गया यह सब बाद में हुआ था कॉंग्रेस के सुरू के उद्देश यहां पर बता देते हैं एक लोकतांत्रिक राष्टवादी आंदोलन प्रात करना लोगों का राधनीती करण करना उन्हें शिक्षित करना एक आंदोलन के लिए मुख्याले स्थापित करना, देश के विभिन हिस्सों से राष्टवादी, राजनीतिक कारिकरताओं के बीच महित्री पूर्ण संबन्दों को बढ़ावा देना, एक उपनिवेश, वाद, विरोधी, राष्ट्री, विचारधारा का विकास और प्रसार करना, एक आम आर्थिक और राजनीतिक कारिकरम पर लोगों को एगजुट करने की दरश्टी से सरकार के सामने लोगप्री मांगों को तयार करना और पेश करना, धर्म जाती अप्रांत के पड़े लोगों में राष्ट्री एक्ता की भावना का विकास करना और समेकन करना, भारती राष्ट्रवाद का ध्यान पूर्वक प्रचार और पॉश्ण करना यह सब इनिशियल अब्जेक्टिव थे कॉंग्रेस के जो की स्प्रेक्ट्रम में की बनने इसमें हमको moderate के बारे में विचार करना है moderate के टर्म में पहला हमारा statement है यहांद पर अभिकतन और reason वाला है assertion and reason assertion है नरम पंतियों का मानना था कि ब्रिटिश लोग भारतीयों के लिए नियावजित बनना चाहते थे कारण इस assertion के पीछे है कि नरमपंधियों का मानना था कि British वास्तविक भारती परस्थितियों से आउगत नहीं थे तो कौन से statement यहां पर सही है B यहां पर सही है कि A तो सही है लेकिन R A का उप्यूक तो इस पश्टी करण नहीं है ठीक है बता देते हैं आपको नरमपंधियों का मानना था कि British लोग भारतीयों के लिए नयावचित बनना चाहते थी यह है तो सही एकदम लेकिन यह इसका सही reason नहीं है ठीक है यह इसका सही reason नहीं है statement का तो यहां पर explanation समझते हैं उदारबादी राजनीतिक गतिविधी में कानून के सीमाओं के भीतर रहकर समवैधानिक आंदोलन करना शामिल था मॉडरेट्स में एक धीमी किन्तू एक क्रमबध रूप से प्रगति शील प्रगति उन्हें दिखाई देती थी लगता था कि हम धीरे-धीरे किसे ना किसी करके अंग्रेजों को मला लेंगे और हमारे इशूस पर वो लोग ध्यान देंगे ही देंगे आधि के माध्यम से सरकार के सामने प्रस्तुत किया जाए तो अधिकारी धीरे-धीरे इन्हें मानने लगेंगे दोनों ही कथन व्रक्तिकत रूप से सही लेकिन कथन नमबर टू जो है एक का सही स्पष्टिकरण नहीं देता है चेतना और राश्ट्री भावना को जगाने के लिए एक मजबूत सारवजिनिक राय बनाना और फिर आम राजनीतिक सवालों पर लोगों को सिक्षित और एकजुट करना दूसरा है भारत में सुधारों की शुरुवात के लिए ब्रिटिश सरकार और ब्रिटिश जनता की राय को रूस में रखी गई तरज पर लागू करना उपरोक्त में से इंडियन नैसनल कॉंग्रेस के मौडरेट्स का युगदान इन में से क्या था क्या दोनों थे कोई एक था या कोई भी नहीं तो केवल एक था ठीक है चेतना और आश्ट्री भावना को जगाने के लिए एक मजबूत सारभीक राय बनाना और फिर आम राजनितिक सवालों या मुद्दों पर लोगों को शिक्षित और एकजुट करना ये था रूस की तरज पर यहां पर लागू करना ऐसा कोई भी मौडरेट का प्लान नहीं था रमपंदियों का मानना था कि बिटिश मूल रूप से सिर्फ भारतियों के लिए नयाचुद बनना चाहते हैं लेकिन वास्तिवी परिस्थितियों से आउगत नहीं थे इसलिए अगर जनता की एक राय देश में बनाई जाए और जनता की मांगों को प्रस्तावों को याचकाओं को बैठकों के माध्यम से सरकार के सामने प्रस्तुत किया जाता है तो अधिकारी दीरे दीरे इनको सुविकार करेंगे इस अभीष्ट को प्राप्त करने के लिए उन्होंने दो तरफा कारेप्रणाली पर काम किया एक तो उन्होंने मतलब अपने लोगों में राश्ति भावना का प्रसार प्रसार किया मुद्धों को समझाया कि हाँ यह हमारे पास मुद्धे हैं फिर आम राधनितिक सवालों अर्को पर लोगों को सिख्षित और एकजूट किया और दूसरी तरफ उन्हें British सरकाव बिटिश लोगों के में कुरुंsom मYतम nosafela हो तो कथ नंबर टू गलत है से स्लीए